दोस्तों, एक News काफ़ी टाइम से सर्कुलेट हो रही थी कि हिमांशी और जो उनके हस्बैंड हैं यानी कि ऋषि हो चुके हैं अलग। क्या इस News में कुछ भी सच्चाई थी? लोग सोच रहे थे कि क्या ये सच्चा है या झूठा है, लेकिन बीइंग Rishi पर आकर ऋषि ने ये चीज़ क्लियर कर दी है कि हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी उनके परिवार में, उनके घर में हो रही है जो कि अच्छी नहीं है। तलाक का उन्होंने कंफर्म नहीं किया कि तलाक हुआ है या नहीं हुआ है, लेकिन उन्होंने कुछ ऐसी बातें बताई जो कि काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है। उन्होंने बताया कि हिमांशी ने ना सिर्फ उन पर बल्कि उनके परिवार पर, उनके माँ बाप पर एलिगेशंस लगाए हैं हरेसमेंट के, यानी कि परेशान करने के। उन्होंने ये भी बताया कि ऐसे ऐसे एलिगेशंस लगे हैं कि ना तो आप विश्वास करोगे और ना ही मैं यहाँ पर उनको बता सकता हूँ। आपको बता दें कि ये सब चीज़ें होने के बाद में जो हिमांशी है उनको काफ़ी ज़्यादा हेट मिलने लगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कि ये चाहते थे कि हिमांशी अपनी तरफ की बातें बताए, तो लोगों ने हिमांशी के कमेंट सेक्शन को इन चीज़ों से भर दिया कि हमने ऋषि की तो बात सुन ली है, लेकिन आप भी बताओ कि आखिरकार पूरा मामला क्या है। इस पर शायद अब जल्द ही हिमांशी बाहर आए और सवालों के जवाब दे। आपको बता दें कि इससे पहले भी जब इनकी तलाक की बातें हुई थी तो पहले बीइंग Rishi चैनल पर वीडियो आई थी, उसके बाद में हिमांशी ने ये चीज़ का खुलासा किया था कि हाँ वो लोग सेपरेट हो चुके हैं। लेकिन उसके बाद में जब वो लोग दोबारा से एक साथ में आए तो लोगों ने कहा ये सिर्फ इनका नाटक है, ये सेपरेट नहीं हो रहे थे, सिर्फ पब्लिक का बेवकूफ़ बना रहे थे। क्योंकि एकदम से सेपरेशन के बाद में जब ये साथ में आए उस वक्त बीइंग Rishi का चैनल काफ़ी ज़्यादा अच्छा चल रहा था, तो लोगों को एक लगा कि नया चैनल चलाने के लिए ये लोग सेपरेट हुए थे। उसके बाद ये स्टोरीज़ बनाई गई और ये फिर अब साथ में आ गए हैं। लेकिन अचानक से इनके चैनल पर व्लॉग्स आना बंद हो गए तो लोगों ने सवाल करना शुरू कर दिया आखिरकार ये दोनों कहाँ हैं। उसके बाद जब बीइंग Rishi है वो अपने थोड़े थोड़े व्लॉग्स डालते थे, लोग सवाल करते थे वहाँ पे, और हिमांशी के चैनल से यानी कि इंस्टाग्राम से और इनके ऋषि के इंस्टाग्राम से सभी इनकी चीज़ें डिलीट हो गई थी, फ़ोटोज़ वगैरह सब कुछ डिलीट हो गए थे। जिसके बाद लोगों ने अंदाज़ा लगा लिया था कि हाँ इनके बीच में कुछ गड़बड़ हुई है, क्योंकि पहले भी कुछ ऐसा ही सिनेरियो हुआ था। उसके बाद में ये सब चीज़ें हुई और अब फाइनली बीइंग Rishi ने आकर ये चीज़ें का खुलासा कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं अपने लिए बर्दाश्त कर सकता था, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने मुझसे ज़्यादा उसको सपोर्ट किया, उसको प्यार किया, और जो उसने मेरे पेरेंट्स के साथ में किया है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो आपको क्या लगता है कि सच में हिमांशी की गलती है या फिर हिमांशी का पार्ट भी सुनना चाहिए लोगों को कुछ भी चीज़ों का डिसीज़न लेने से पहले?